भारतीय बाजार में पहले हैचबैक और सेडान को खूब पसंद किया जाता था, लेकिन जब से भारतीय बाजार में एक्सयूवी ने कब्जा किया है, देखते देखते हैचबैक और सेडान का मार्केट डाउन होने लगा। आज हम ऐसी एक्सयूवी के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर आपको हर सुविधा देखने को मिलेगी जो हर किसी एसयूवी के अंदर नहीं मिलती है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं टाटा नेक्सॉन की, जो कि टाटा मोटर की सबसे पॉपुलर एसयूवी में से एक है, जो भारतीय बाजार में अपनी स्टाइलिश डिजाइन, सुरक्षा फीचर और बेहतर परफॉर्मेंस के लिए जानी जाती है। ये car पेट्रोल, डीजल और इलेक्ट्रिक वेरिएंट में उपलब्ध है। अगर आप फाइव सीटर एक्सयूवी की तलाश में हो तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। टाटा नेक्सॉन का साइज एकदम कंफर्ट होने वाला है, जिसे शहर में आसान पार्किंग और तंग जगहों पर आसानी से चलाया जा सकता है। इसका कंफर्ट आकार और हाई ग्राउंड क्लियर शहर के ट्रैफिक और खराब सड़कों के लिए डिजाइन किया गया है। टाटा नेक्सॉन की लंबाई है तीन हजार नौ सौ पिचानवे मिलीमीटर और इसकी चौड़ाई है एक हजार आठ सौ चार मिलीमीटर, वहीं इसकी ऊंचाई है एक हजार छह सौ बीस मिलीमीटर और इसका व्हील बेस आपको मिलता है दो हजार चार सौ अट्ठानवे मिलीमीटर का। अब बात करते हैं इसके इंजन की। टाटा नेक्सॉन में आपको तीन इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला इंजन आपको मिलता है 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन दिया गया है, जो 120 पीएस और 170 एनएम की पावर जनरेट करता है। पेट्रोल इंजन के साथ आप 17 से 20 किलोमीटर का माइलेज बहुत ही आराम से निकाल सकते हो। दूसरा इंजन आपको मिलता है डेढ़ लीटर का टर्बो चार्ज डीजल इंजन दिया गया है, जो 115 पीएस और 260 एनएम की पावर जनरेट करता है और डीजल इंजन के साथ 21 से 23 किलोमीटर का माइलेज बहुत ही आराम से निकाल सकते हो। इन दोनों इंजन को ऑटोमेटिक और मैनुअल गियर बॉक्स के साथ जोड़ा गया है। तीसरे इंजन की बात करें तो वो होने वाला है एक इलेक्ट्रिक इंजन, जो जिप्ट्रॉन टेक्नोलॉजी से लैस है, जिसको एक बार फुल चार्ज करने पर लगभग 300 से 400 किलोमीटर की रेंज तक चलाया जा सकता है। बात करें इसके इंटीरियर की तो अपने पिछले मॉडल की तुलना में और भी अधिक फ्यूचर लेस होने वाला है। इसमें नए सॉफ्ट टच मटेरियल का उपयोग किया गया है, जो इसकी फिनिश को और भी ज्यादा बेहतर बनाता है। डैशबोर्ड में 10 इंच का बड़ा टच स्क्रीन सिस्टम दिया गया है। डैशबोर्ड के अंदर एप्पल कार प्ले जैसे बहुत से फीचर मिलते हैं। इंटीरियर में सबसे बड़ा अपडेट इसकी सीटों को देखा जा सकता है। इसमें लेदर सीट का इस्तेमाल किया गया है, जो लंबे सफर को और भी आरामदायक बनाता है। इसके अलावा टाटा नेक्सॉन में कई अन्य फीचर दिए गए हैं, जैसे कि automatic climate control, wireless charging की सुविधा भी मिलती है। टाटा नेक्सॉन का डिजाइन पहले के मुकाबले और भी मॉडर्न बनाया गया है। नई नेक्सॉन में एरोमोटिव के साथ बड़ा ग्रिल और स्लिम हेडलाइट दी गई है, जिससे इसका फ्रंट लुक काफी अच्छा लगता है। car में silk LED, day time running light, DRL का इस्तेमाल किया गया है। car का बम्पर भी नया और स्पोर्टी डिजाइन में है, जिससे ये car रोड पर दमदार दिखती है। रियर में एलईडी टेल लाइट दी गई है, जो नेक्सॉन के पिछले हिस्से को और भी ज्यादा स्टाइलिश बनाती है। टाटा नेक्सॉन की कीमत की बात करें तो इसकी कीमत वेरिएंट के अनुसार अलग अलग होती है। पेट्रोल वेरिएंट की एक शोरूम कीमत 8 लाख से शुरू होकर 13 लाख तक जाती है और डीजल वेरिएंट की एक शोरूम कीमत 9 लाख से शुरू होकर 14 लाख तक जाती है। वही इलेक्ट्रिक वेरिएंट की एक शोरूम कीमत 14 लाख से शुरू होकर 18 लाख तक जाती है। आपको टाटा नेक्सॉन कैसी लगती है कमेंट में लिख के जो बताना।